क्लास 11 के बारे में क्लास 11 में ऐसी कौन सी मिस्टेक्स हैं जो आप बिल्कुल नहीं कर सकते सबसे पहले आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा यार यह मेरा ही रिजल्ट है क्लास 10 में यह 95% अबाव का मतलब यही है कि जितने भी बार मैंने एक्जाम्स हुए हर बार मेरा 95% से अबाव का स्कूर आया और यह है मेरे क्लास 11 के स्कोर्स जो मैंने यहां पर लिखे हैं जो कि काफी जादा ड्रास्टिकली डाउन है और यह मार्क्स मेरे तब आये है जब मैंने 100% डेडिकेशन दिया था अपने क्लास 11 में प्रॉपर्ली स्ट्राटेजी फॉलो की थी सारी बुक्स को टाइम से पढ़ना शुरू किया था और प्रेपरेशन बिल्कुल सेशन के बेगिनिंग से स्टार्ट किया था उससे भी थोड़ा पहले जब बोर्ट्स चल रहे थे उसके बाद थोड़ा सा ब्रेक लेके मैंने अपना प्रेपरेशन स्टार्ट किया था तो यार फिजिक्स में मेरे थे कुछ 63 मार्क्स, केमिस्ट्री में मेरे थे 72 मार्क्स में थे और यह थे आउट ओफ 100 तो यारी 100 में से 63 मार्क्स में रहे थे तुम खुद सोच सकते हो कि कहां साइन्स में तुम लोग 100, 99, 98, 95 मार्क्स लाने के हबिच्वल होते हो से मेरा भी केस था बट अचानक से 11 में जाकर कि वो स्कोर मेरा ड्रास्टिकली डाउन हो गया इसके पीछे बहुत सारे रीजन्स हैं वो कुछ गलतिया है जो मैंने शायद 100% डेडिकेशन तो देखा अपना लेकिन वो मिस्टेक्स नहीं देखी जिसकी वज़े से इतनी सारी मार्क्स डाउन हो गए तो यह तो तब चार्ट है यह मैं एक तरीके से तुम कह सकते हो यह टॉपर स्कोर है 10 से 11 के स्विच पे इतना मार्क्स ड्रास्टिकली चेंज हो जाता है तो मैं यार तुम्हें एक स्मार्ट सीनियर बनके एक ऐसी स्ट्राटेजी ऐसी चीजे बतारी हूँ क्लास 11 के बारे में जो काफी जादा हार्श है जो रियालिटी आपको समझनी पड़ेंगी और बहुत इंपोर्टन है सबसे पहली गलती क्या होती है क्लास 10 तक यार 99% बच्चों को ये हैबिट होती है कि वो न चैप्टर को बहुत जादा कोई भी चैप्टर पढ़ते हैं तो क्वेशन आंसर के हिसाप से चैप्टर पढ़ते हैं यानि वो देखते हैं कि अच्छा इसमें ये ऐसा क्वेशन आंसर आता है तुम्हें board exams में questions आएंगे concepts से related questions आएंगे और वो concepts के लिए तुम्हें समझना पड़ेगा understanding होनी पड़ेगी अगर understanding नहीं है तुम class 11 में marks नहीं ले के आ सकते मैं तुम्हें आज की date में ये वीडियो को तुम pause कर लो मैं तुम्हें लिख के ये चीज़ दे रही हूँ कि किसी ने भी class 11 में रट्टा मारा और ये सोचा कि वो class 11 पास कर जाएगा बहुत बड़ी गलत फैमी है ये हो ही नहीं समता मैं तुम्हें अभी जूट नहीं बोड़ रही हूँ मेरी class में केवल 4 बच्चे physics में पास थे बाकी पूरी class फेल थी कोई 33 marks तक भी score नहीं कर पाया था 100 में से क्योंकि तुम जब 11 की पहली बार physics देखोगे तो तुम्हें पता चलेगा कि यार ये तो बहुत ही अलग concept है इदर तो पूरा game ही अलगे या तो तरीके ही अलगे तो तुम बिल्कुल भी रट्टा मार करके तो अपना 11th cross नहीं कर सकते specially तब जब तुम science background से हो physics का तुम कुछ भी रट्टा नहीं लगा सकते तुम्हें eventually पढ़ना ही पढ़ेगा I hope यह समझ रहा होगा दूसरी गलती बच्चा क्या करता है यार सबसे बड़ी mistakes जो मैंने भी करी थी वो 10th का अपना traditional तरीका होते है नोट्स बनाने का जैसे हम लोग होते हैं गिस गिस के सजा सजा के नोट्स बना रहे होते हैं यह 11th में नहीं चलता है नोट्बुक खरीदनी है सबसे पहला टास्क तो यह करना है मैंने सबसे बड़ी गलती यही की थी मैं वो 10th वाले ही method से नोट्स बनाती थी इस वजह से मैं पढ़ाई में पीछे रह जाती थी मेरा जाधा time नोट्स बनाने में जाता था और उसको पढ़ने के लिए मेरे पास time कम बचता था तो तुमको करना क्या है तुमको strategy उल्टी करनी है बटा यानि कि तुम पढ़ो लेकिन नोट्स जब note down कर रहे हो na copy में तो जितने short crisp और अच्छे हो उतना बहतर है ठीक है तो तुमें काम कर सकते हो मैंने मैंने जो बादबाद में शुरू किया था कि मैंने एक नोट्बुक बनाई थी ठीक है एक common notebook बनाई जिसमें तुम खुद पढ़के लिखते रहते हो वही notebook में school भी लेके जाती थी जब मेरा teacher कोई point बताता था या कोई अच्छी चीज़े बताता था मैं उसी notebook में कहीं पर नोट बनाके लिख देती थी same notebook में अपनी tuition में जा रही थी तो वो notebook में tuition में भी लेके जाती थी कि अगर मेरा tuition teacher भाई मेरे को इससे related को important चीज़ बताएगा मैं उसी notes में उसी जगा पे लिख दूँगी इससे क्या हुआ कि एक particular topic के बारे में मालो एक particular topic के बारे में जो भी तुमारी information है इस particular topic के बारे में वो तुम्हें अलग-अलग जगा से आ रही वो तुम्हें tuition से भी आ गई वो तुमारे school teacher की भी आ गई वो तुम्हारे साथ के साथ तुम्हारे जो तुमने यूट्यूब देखा या विडियोस देखी, वहां से आ गई, एक ही नोटबुक में अपनी सारी चीज़े, सारी डिटा को एक ही नोटबुक में डालने की कोशिश करो, यह सबसे बेस्ट तरीका है, अलग-अलग सबसे जादा बच्चों में यही गलतियां होती है, 11 में वह होता है, सारे के सारे बच्चे सबसे जादा फोकस डाल देते हैं, पता है किस चीज़ों में, 10 तक तो जलो, जैसे तैसे करके तुमने कर लिया, पर 11 में बच्चों को क्या लगता है, कि हम टूशन जाएंगे, उन खुद का 3 घंटा टूशन में वेस्ट होता था, स्कूल जाती थी, वापिस आती थी, तैयार होती थी, टूशन जाती थी, 8 बजे तुम घर आ रहे हो, सुबह से तुम शाम तक एक्जॉस्ट हो, उसके बाद तुम सेल्फ स्टडी करी नहीं सकते हो, तुमें स्मार्टली प् पीछे जाके लड़किया छेड़ रहे हैं या, बच्चे गुस्सा हो जाएंगे, लड़किया मतलब लड़किया भी लड़के छेड़ सकती, मतलब mutual understanding पे एक दूसरे को छेड़ रहे हो, ऐसा टाइम बस तुम कर ले देओ, बढ़ ये कॉलिज में नहीं हो सकता, मतलब तुम ट्यूशन जा रहे हो, या कहीं भी जा रहे हो, जितना होता है, क्लास में फोकस बना के रखो, क्योंकि तुम्हें नहीं पता कि उस टॉपिक से रिलेटेट कब तुम्हारे बोर्स में एक्जाएंगे, एक्जाम में क्वेस्ट कर दो, अगर स्कूल जाते हो, तो नहीं पढ़ना है तो मत जाओ, क्या बोला मैंने, अगर जाते हो तो पढ़ो, नहीं पढ़ना है तो मत जाओ, ताइमेस मत करो, 11 पे टाइम आएगा न, इतना से लिब्स होको, तुम पढ़ी नहीं पाओगे, तो अगर स्कूल जाते हो न, टीचर कुछ पढ़ा रहे है, उस या online पढ़ोगे, तीसरी बार जब तुम self study करोगे, यहाँ पे एक simple सा formula लगता है, मैं तुम्हें बताती हूँ, वो होता है, input, process, output, I think computer में पढ़ाते थे, input, process, output, input, tuition का पढ़ाया हुआ, teacher का पढ़ाया हुआ, tuition से, YouTube से पढ़ा हुआ, इधर से पढ़ा हुआ, उधर से पढ़ लिया, process, समझने का, जब वो पढ़ा रहे हैं, और तुम उसको क्या करे हो, समझ रहे हो, output missing होता है, सारे cases में, missing होता है, output तो तुम करते ही नहीं, सुबह स्कूल गए, tuition गए, पढ़ लिया, आके सो गए, input रखे, output किया नहीं, कैसे आएगा समझ में, जब तक तुम उस चीज़ को खुद से implement नहीं करते, तुम्हारी पढ़ाई किसी काम की नहीं है, मेरे से लिखा के लिए लो, अगर तुम्हें लगते हैं, तुम स्कूल में एक topic समझ के, tuition में वही topic दुबारा समझ के, तीसरी बार तुम्हें एक्जाम में बठाओ, तुम attempt कर लोगे, मैं क स्कूल जाते हो, तो समझो, tuition जाते हो, तो समझो, जब खुट बैठते हो, तो भी समझो, इसलिए मैंने बोला, एक notebook बनाओ, ताकि तुम तीनों जगन अपना दिमाग खोल के काम करो, समझ रही बात, तो वह साधा बहुत important चीज है, चौत ही mistakes मैंने क्या करी, भई 10 तक तो ह कर लेते हैं, यह favoritism, कि science पढ़ लेंगे, maths पढ़ लेंगे, लेकिन 11th में सारे subjects बराबर पढ़ो या तो मत पढ़ो, especially physics, chemistry, maths है, या commerce के दीन subjects है, humanities के हैं, बराबर पढ़ना है, अब science में मैं क्या गलती करती है, मुझे physics टफ लगता था, मैंने सारा time physics में निकालती थी, mostly, chemistry ठीक लगती थी, तो कर देती थी, अगर मैं chemistry और पढ़ लेती, तो मेरे 80 या 90 से उपर मांक सा सकते थी, chemistry तो मुझे ठीक लग रही थी, same होता है कि math में ज्यादा time निकाल दिया, सबसे ज्यादा जो time होता है, बच्चे 11th class का 50% बच्चा, physics में टाइम निकालता है, और बच आच भी चीज होगी, जब तुम पहली बार 11th में जाओगे न तुम अगर सोचो 90 प्रस मार्क्स आ गए, तो बहुत अच्छी बात है, अगर तुमने score कर दे, means you are a brilliant mind, student और तुम definitely boards में आग लगा दोगे, लेकिन 11th में demotivation आती है, मेरे को खुद को मैंने पहली बार 63 मार् आ रहे हैं, वो भी class में highest है, जिसमें भी 4 बच्चे पास है, बाकी फेल है, तो आपको demotivation होती है, आपको लगता है, यार, यह क्या हो रहा है, क्योंकि 11th से पता चलता है, आपका level of, मतब कितना level of thinking है, कितना standard है आपका, क्योंकि 12th तक, 10 तक boards तो आपको सब को serve करके, sample paper आ रहे हैं, घिसे पिटे questions आ रहे हैं, paper easy बन रहा है, 11th में तो teachers के हाथ में है, सारा का सारा game, कोई boards paper बना के नहीं दे रहा, teacher jump के tough paper डालता है, schools में, मेरे खुद के schools में, physics में ऐसे ऐसे paper बनते थे कि मेरे को समझ नहीं आता था, इसको attempt कैसे करना है, so that is also one of the cases कि भई, आप के लिए कौनसी books लेनी है, वो देख लेना, और अगर आपने telegram join नहीं किया, तो नीचे description में telegram है, वो join कर लेना, और मैं आपको मिलूंगी अगली video में, जो और भी जादा अच्छी होगी, जिसको हम episode 3 बोलेंगे, तब तक के लिए video miss मत करना, please इस video को ध्यान से देखना, and I'll see you in the next video, bye everyone.